नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज चतरा में करेंगे करोड़ों की परिसंपत्तियों का वितरण। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को सिमरिया आएंगे, जिसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। मुख्यमंत्री आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत यहां पहुंचेंगे और जनसभा को संबोधित करेंगे, करोड़ों की परिसंपत्ति का वितरण करेंगे, साथ ही करोड़ों की योजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास भी करेंगे। मुख्यमंत्री के कार्यक्रम को लेकर प्रखंड मुख्यालय के हर्षनाथपुर मैदान में विशाल पंडाल का निर्माण किया गया है। सभा स्थल की बैरिकेडिंग भी की गई है। सभा स्थल में दर्जनों स्टॉल बनाए गए हैं, जहां अधिकारी लाभुकों की समस्याओं का निदान करेंगे। सोमवार को उपायुक्त अब्बू इमरान, एसपी राकेश रंजन ने सभा स्थल का निरीक्षण किया, साथ ही रूट चार्ज विधि व्यवस्था का जायजा लिया, पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिया। मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। हेलीपैड से लेकर सभा स्थल तक की सुरक्षा चाक चौबंद की गई है। मुख्यमंत्री के कार्यक्रम को लेकर क्षेत्र में प्रचार प्रसार भी किया जा रहा है। जैक बोर्ड सर्दी की छुट्टी के बाद मॉडल प्रश्न पत्रों से करवाएगी तैयारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक व इंटर की बोर्ड परीक्षा फरवरी में होगी। जिला शिक्षा विभाग ने जनवरी का शेड्यूल तैयार किया है, जिसमें सभी परीक्षार्थियों को अधिक से अधिक टेस्ट में शामिल होने को कहा गया है। बताया गया है कि सर्दी की छुट्टी के बाद जब स्कूल खुलेगा तो सभी बच्चों को विभिन्न विषयों के मॉडल प्रश्न पत्रों से तैयारी करवाई जाएगी। साथ ही परीक्षार्थियों से हासिल अंकों के आधार पर उन्हें गाइड भी किया जाएगा। विद्यार्थी संबंधित पेपर को हल करने के लिए अपने घर भी ले जा सकते हैं। परीक्षा की तैयारी के लिए जिला शिक्षा अधिकारी के लिए भी लक्ष्य निर्धारित किया गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव ने उन्हें अपने जिलों के कोई भी 10 स्कूलों में अभ्यास कार्यक्रम का निरीक्षण करना होगा। इसकी रिपोर्ट संबंधित अधिकारी को भेजनी होगी। बता दें, नौवीं दसवीं के लिए हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान, इसी तरह से छह विषयों के पेपर भेजे जाएंगे। सीबीएसई ने झारखंड के 17 स्कूलों की मान्यता रद्द की। सीबीएसई ने झारखंड के 17 स्कूलों की मान्यता रद्द कर दी है। इसमें सबसे अधिक बोकारो के 9 स्कूल शामिल हैं। सूची में रांची के भी दो स्कूल हैं। जिन स्कूलों की मान्यता रद्द की गई है उसकी जिलावार सूची सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। बोर्ड ने अभिभावकों को सूची देखकर इन स्कूलों में बच्चों का दाखिला दिलाने से बचने को कहा है। सीबीएसई के बायलॉज पूरा नहीं करने का कारण इन स्कूलों की मान्यता रद्द की गई। इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर लैब, लाइब्रेरी, कक्षा का आकार, पढ़ाई की गुणवत्ता, एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी की व्यवस्था के कमी समेत अन्य कारण भी हैं।
धनबाद जेल में छापेमारी, डीसी ने दिए निर्देश। Jharkhand के गैंगस्टर अमन सिंह हत्याकांड के बाद धनबाद जेल में लगातार छापेमारी की जा रही है। डीसी वरुण रंजन के नेतृत्व में सोमवार को जेल में छापेमारी की गई। इस दौरान सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने के साथ साथ कैदी वार्ड की जांच की गई। कैदियों को दिए जाने वाले भोजन की गुणवत्ता की भी जांच की गई। साफ सफाई का निरीक्षण किया गया। उपायुक्त ने जेल मैनुअल का कड़ाई से पालन का निर्देश अधिकारियों को दिया। पाँच घंटे की छापेमारी में आपत्तिजनक सामग्री बरामद नहीं की गई। धनबाद के उपायुक्त ने बताया है कि छापेमारी के दौरान कैदी वार्डों की जांच की गई, भोजन की गुणवत्ता की जांच की गई। सोलह कैदियों को दूसरी जेलों में शिफ्ट किया जाना है। इसमें से नौ खूंखार कैदियों को दूसरी जेलों में शिफ्ट किया जा चुका है। आदिवासी बहुल क्षेत्रों में सरकारी योजनाओं को लेकर चलेगा महाअभियान। आदिवासी इलाकों में केंद्रीय योजनाओं की पहुंच सुनिश्चित करने के लिए प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी महाअभियान का दूसरा चरण शुरू किया गया है। इस अभियान का मकसद आदिवासी लोगों के बीच सरकारी योजनाओं की पूरी जानकारी मुहैया कराना है ताकि वे इसका लाभ उठा सके। योजना का मकसद बुनियादी सुविधाओं से दूर आदिवासी बहुल गाँवों में सड़क, डिजिटल कनेक्टिविटी, पक्का घर, स्वच्छ पेयजल और अन्य सरकारी सुविधा उनके घरों तक पहुंचाना है। प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी महाअभियान के तहत विकास से दूर देश के 200 जिलों में बाईस हजार आदिवासी समूहों तक सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाना है। केंद्रीय आदिवासी मंत्रालय ने इसके लिए सूचना, शिक्षा और प्रसार अभियान चलाने का फैसला लिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand के खूंटी से 15 नवंबर 2023 को यह अभियान चलाने की घोषणा की थी। आजसू पार्टी ने शहीद निर्मल महतो अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर याद किया। Jharkhand के उप मुख्यमंत्री सह आजसू पार्टी के अध्यक्ष सुदेश महतो ने शहीद निर्मल महतो की जयंती पर रांची के जेल चौक स्थित निर्मल महतो की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। उन्होंने कहा है कि आजसू पार्टी निर्मल महतो के विचारों और सपनों का संगठन है। उनके आंदोलन में दिए गए योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। राज्य के प्रति उनकी परिकल्पना को यथार्थ में बदलने तक हम संघर्ष करते रहेंगे। Jharkhand अलग राज्य के निर्माण के लिए अपना बलिदान देने वाले शहीद निर्मल दाग के सपनों का Jharkhand बनाना ही उनके प्रति सच्ची श्रद्धांजलि है। उनकी शहादत ने इस आंदोलन को बल दिया। Jharkhand निर्माण में निर्मल महतो के नेतृत्व और योगदान के लिए सभी झारखंडवासी हमेशा उनके ऋणी रहेंगे। Jharkhand के भविष्य की कल्पना उनकी सोच में छिपी हुई थी। रानीताल डैम में पिकनिक मनाने गया युवक की डूबने से मौत। Jharkhand के पलामू जिले के चैनपुर थाना क्षेत्र के रानीताल डैम में दोस्तों के साथ पिकनिक मनाने गए युवक धर्मेंद्र कमलापुरी की नहाने के दौरान डूबने से मौत हो गई। मृतक चैनपुर का रहने वाला था। घटना सोमवार दोपहर करीब साढ़े बारह बजे की बताई जा रही है। सूचना मिलने के बाद चैनपुर थाना के प्रभारी रूपेश दुबे घटनास्थल पर पहुंचे और डैम से शव निकलवाने का प्रयास किया।
छह घंटे की मकसद के बाद भी डैम से शव नहीं निकलवाया जा सका। मौत से गांव में मातम पसर गया है। घटनास्थल पर चैनपुर अंचलाधिकारी संजय बाखला व चैनपुर के एसआई राजीव कुमार सहित काफी संख्या में ग्रामीण मौजूद थे। Jharkhand मौसम अपडेट। Jharkhand में कई दिनों की कड़कनी के बाद Jharkhand के तापमान में वृद्धि हुई है। राजधानी रांची के उच्चतम तापमान महज 24 घंटे के भीतर 2.7 डिग्री बढ़ने के बाद इसमें 0.1 डिग्री सेंटीग्रेड की गिरावट आई है। इसके साथ ही उच्चतम तापमान 25 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। वहीं न्यूनतम तापमान में इसी दौरान 5 डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि के बाद 12.1 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया है, जो सामान्य से 2.8 डिग्री अधिक है। मौसम विभाग ने बताया है कि अगले पाँच दिनों में Jharkhand का मौसम कैसा रहेगा, न्यूनतम तापमान में वृद्धि होगी या नहीं। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने कहा है कि अगले दो से तीन दिनों तक सुबह में हल्के से मध्य दर्जे के कोहरा या धुंध छाया रहेगा, बाद में आसमान साफ हो जाएगा। मौसम विभाग ने कहा है कि राज्य के अगले पाँच दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। हालांकि इस दौरान कोहरा या धुंध छाया रह सकता है। बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल का औचक निरीक्षण। Jharkhand के रांची जिले के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में सोमवार को औचक निरीक्षण किया गया। रांची डीसी राहुल कुमार सिन्हा के नेतृत्व में औचक निरीक्षण किया गया। जेल के अंदर प्रत्येक वार्ड, सेल और अस्पताल की जांच की गई। जांच दल ने कैदियों के लिए खाने की व्यवस्था की भी जानकारी ली है। भोजन की गुणवत्ता की जांच के लिए फूड सैंपल कलेक्ट किए गए। लगभग 200 कैदियों का बयान दर्ज किया गया। पूरी रिपोर्ट जेल आईजी को भेजी जाएगी। रांची के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा के नेतृत्व में होटवार के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा और औचक निरीक्षण किया गया। टीम में अपर जिला दंडाधिकारी राजेश्वर नाथ आलोक, कार्यपालक दंडाधिकारी संजय प्रसाद, आवासीय दंडाधिकारी हटिया स्मृति कुमारी, सदर अस्पताल के चिकित्सक डॉक्टर अनिल कुमार शामिल थे। लातेहार से जेजेएमपी के तीन नक्सली गिरफ्तार। Jharkhand की लातेहार पुलिस ने प्रतिबंधित नक्सली संगठन जेजेएमपी के दो उग्रवादियों एवं एक सक्रिय समर्थक को गिरफ्तार किया है। एसपी अंजनी अंजन को मिली गुप्त सूचना के आधार पर इनकी गिरफ्तारी की गई। सोमवार को उन्हें जेल भेज दिया गया। पुलिस अधीक्षक ने पुलिस मुख्यालय में आयोजित एक प्रेस वार्ता में इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया है कि 24 दिसंबर की रात्रि उन्हें सूचना मिली कि सदर थाना के नसेड़गढ़ ग्राम में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के सक्रिय समर्थक कमलेश्वर सिंह उर्फ गुरुजी के घर में उग्रवादी संगठन के पप्पू लोहरा व सब जोनल कमांडर लवलेश गांझू अपने हथियार बंद दस्ते के सदस्य जितेंद्र सिंह उर्फ बजरंगी जी, प्रभात जी, सूरज कुमार लोहरा उर्फ सर्वनाश जी व अनिल लोहरा आदि के साथ रुका हुआ है।
साहेबगंज जेल में छापेमारी, शौचालय में भी हुई जांच। साहेबगंज जिला के मंडल कारा में भारी संख्या में पुलिस बल के साथ छापेमारी अभियान चलाया गया। सुरक्षा के मद्देनजर इस छापेमारी का नेतृत्व साहेबगंज डीसी और एसपी ने किया। छापेमारी की टीम सोमवार सुबह नौ बजे मंडल कारा पहुंची। करीब ढाई घंटे चला इस जांच ऑपरेशन में जेल का कोना कोना खंगाला गया। हालांकि इस जांच क्रम में जेल में कोई आपत्तिजनक चीज बरामद नहीं हुई, लेकिन क्या कुछ बरामद हुआ इस मामले में भी कोई जानकारी नहीं दी गई। सोमवार सुबह जैसे ही भारी संख्या में पुलिस बल के साथ पुलिस अधिकारियों ने जेल के अंदर प्रवेश किया, जेल में हड़कंप मच गया था। सांसद संजय सेठ को सीबीआई ने भेजा नोटिस। सीसीएल कोलियरी कर्मचारी संघ ने सोमवार को रांची के सांसद संजय सेठ को सीएमपीएफ में हुए घोटाले की सीबीआई जांच को लेकर ज्ञापन सौंपा। संघ के महामंत्री राजीव रंजन सिंह, मुख्यालय कार्यकारी अध्यक्ष संजय श्रीवास्तव, मुख्यालय कोषाध्यक्ष मनोज सहाय, मुख्यालय कार्य समिति सदस्य किरण कुमारी के अलावा संगठन के अन्य सदस्य शामिल थे। राजीव रंजन सिंह ने कहा है कि कोयला कर्मियों की मेहनत की कमाई डेढ़ लाख करोड़ रुपए का भविष्य निधि और पेंशन फंड धनबाद स्थित सीएमपीएफ संगठन द्वारा प्रतिबंधित किया जाता है। आयुक्त इसके मुखिया हैं। न्यासी बोर्ड के अध्यक्ष भारत सरकार कोयला मंत्रालय के सचिव हैं। ईडी के समन की अनदेखी पर गिरफ्तार हो सकते हैं दो सीएम। देश भर में भ्रष्टाचार और मनी लॉन्ड्रिंग के मामलों पर कार्रवाई कर रहे ईडी के समन की दो राज्यों के मुख्यमंत्री और एक राज्य के उप मुख्यमंत्री लगातार अनदेखी कर रहे हैं। ईडी के पास समन की बार बार अनदेखी करने पर कार्रवाई के अधिकार हैं, लेकिन उसकी सीमाएं हैं। इस कारण हेमंत सोरेन, केजरीवाल और तेजस्वी के मामले में उनके हाथ बंधे हुए हैं। बताया जा रहा है कि इन मामलों में ईडी कानूनविदों की राय ले रही है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के छह समन के बाद भी जवाब देने के लिए पूछताछ के लिए उपस्थित नहीं हुए। रांची में जमीन घोटाला मामले में पूछताछ के लिए ईडी ने उन्हें पूरे परिवार की संपत्ति के विवरण के साथ आने को कहा है। इस मामले में हेमंत सोरेन ने ईडी के अधिकार को पहले सुप्रीम कोर्ट में और बाद में सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर Jharkhand हाईकोर्ट में चुनौती दी। हालांकि यहां उन्हें राहत नहीं मिली है। पाँच लाख नौकरी और हर माह बेरोजगारी भत्ता पर भाजपा का हमला। नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने कहा है कि हेमंत सोरेन की सरकार ने एक भी चुनावी वादा पूरा नहीं किया, जबकि 28 दिसंबर को इस सरकार के चार साल का कार्यकाल पूरा होने वाला है। इसे लेकर प्रदेश की जनता में आक्रोश है। हेमंत सोरेन ने अपने चुनावी घोषणा पक्ष में पाँच लाख नौकरी देने, सात हजार रुपये प्रति माह बेरोजगारी भत्ता देने, तीन लाख रुपए का आवास देने, वहीं अनुबंध कर्मियों को अस्थायीकरण करने सहित उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर नियोजन नीति बनाकर बहाली करने आदि वादे पूरे नहीं किए गए। इसे लेकर पूरे प्रदेश में हेमंत सरकार के खिलाफ आक्रोश है। 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव में जनता के आक्रोश का नेतृत्व भाजपा कर इस सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेगी।
रणजी ट्रॉफी के लिए Jharkhand टीम का ऐलान। 5 जनवरी से शुरू होने वाले रणजी ट्रॉफी में भाग लेने वाली Jharkhand टीम की घोषणा कर दी गई है। विराट सिंह के नेतृत्व में घोषित Jharkhand की 18 सदस्यीय टीम में बोकारो के चार खिलाड़ी कुमार कुशाग्र, कुमार देवव्रत, आदित्य सिंह और आर्यमन सेन शामिल किए गए हैं। यह जानकारी बोकारो जिला क्रिकेट संघ के तदर्थ कमेटी के सदस्य संजय सिंह ने दी है। उन्होंने कहा कि कुमार कुशाग्र, आदित्य सिंह व आर्यमन सेन बोकारो जिला क्रिकेट लीग में बोकारो क्रिकेट कोचिंग एकेडमी के नियमित खिलाड़ी हैं, जबकि Kumar Devvrat crown sport club की टीम का प्रतिनिधित्व करते हैं। श्रावणी मेले में भक्तों को 10 किलोमीटर लंबी लाइन से मिलेगी मुक्ति। सांसद निशिकांत दुबे ने क्यू कॉम्प्लेक्स के दूसरे फ़ेज़ के कार्य को लेकर मानसरोवर तट का निरीक्षण किया। इस दौरान सांसद ने कहा है कि 160 करोड़ की लागत से कॉम्प्लेक्स का कार्य पूरा होने के बाद पचास हज़ार तीर्थयात्रियों के क्यू के लिए यह क्यू कॉम्प्लेक्स मील का पत्थर साबित होगा। 2025 के श्रावणी मेला में भक्तों को 10 किलोमीटर लंबी कतार से मुक्ति मिल जाएगी। अब भक्तों को कुमैठा तक नहीं जाना होगा, देर रात से सड़क पर नहीं रहना होगा। हाई कोर्ट के निर्देश पर नवयुग कंपनी अपने सीएसआर के फंड से यह कार्य आरंभ करेगी। अभी पहले फ़ेज़ का काम 15 जुलाई तक पूरा हो जाएगा। श्रावणी और भादो मेले के बाद दूसरे फ़ेज़ का काम शुरू होगा। गढ़वा में सिंचाई करते समय शिक्षक को करंट लगने से मौत। गढ़वा के केतार थाना अंतर्गत पंचाडुमर पंचायत के सोनवर्षा गाँव निवासी सहायक शिक्षक उदय पाल की मौत बिजली करंट की चपेट में आने से सोमवार की दोपहर हो गई। स्वजनों के अनुसार उदय पाल अपने खेत में सरसों की सिंचाई कर रहे थे। मोटर में बिजली चढ़ाने के क्रम में मोटर में अर्थिंग से करंट प्रभावित हो गया, जिसकी चपेट में उदयपाल आ गए और उससे मौके पर ही उनकी मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही घटनास्थल पर केतार पुलिस पहुंचकर शव का पंचनामा कर उसे पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया। जानकारी के अनुसार उदयपाल प्राथमिक विद्यालय सोनवर्षा में सहायक शिक्षक के रूप में कार्यरत थे। ग्रामीणों का कहना था कि उदयपाल अपने जीवन शिक्षा दान में करने में व्यतीत किया है। धन्यवाद।